Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। तो फ्रेंड्स, सुबह का बज बज रहा है चार और हम आ गए हैं रामलीला मैदान टहलने। तो सोचा आज यहीं से ब्लॉग का शुरुआत किया जाए। तो आज है संडे और उतने सारे लोग आए नहीं हैं टहलने, आज सब लोग आराम कर रहे हैं, संडे है तो। नहीं तो हर दिन तो इस टाइम से बहुत ज़्यादा यहाँ रामलीला मैदान में भीड़ लग जाता है टहलने वालों का और एक्सरसाइज करने वालों का। तो लेकिन आज संडे है तो आज नहीं है कोई, आ, दो चार लोग हैं, ज़्यादा लोग नहीं हैं। और हम यहाँ पे पाँच बजे तक टहलेंगे, उसके बाद चलेंगे रूम पे। तो और हम इधर अकेले टहल रहे हैं और उधर जो एक्सरसाइज का मोदी जी लगवाए हैं हर जगह, वो यहाँ भी लगा है, तो और लोग उसमें एक्सरसाइज कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे और लोग आके एक्सरसाइज कर रही हैं, फिर भी बहुत कम लोग हैं आज। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं टहल के, अभी बज रहा है पाँच। अब थोड़ा देर आराम करेंगे, उसके बाद सारा काम। अभी देखिए एक उधर सोया है, एक इधर सोया है। अब हम भी थोड़ा, अभी पाँच बज रहा है, पानी तो छः बजे आएगा, एक घंटा अभी फिर से सोएंगे, उसके बाद फिर उठ के काम करेंगे। तो अभी जा रहे हैं फिर सोने। तो फ्रेंड्स, हम सो के उठ चुके हैं और अभी टाइम हो रहा है छः बज के बीस मिनट। हम अलार्म लगा करके सोए थे ताकि मेरा नींद <laughs> खुल जाए, नहीं तो पता चला पानी चला जाए और हम सोते रह जाएं। तो ये दोनों भी अभी सो ही रहे हैं, बिना उठाए तो उठते नहीं हैं ये लोग। तो अपना अलार्म लगा के सोए थे, अलार्म बजा है तो उठ के हम पानी भर लिए और उसके बाद किचन के साफ़ सफाई में लग गए हैं। पहले स्लैब को और चूल्हे को अच्छे से पोंछ लेंगे, उसके बाद फिर पानी से पोंछेंगे। सूखा आटा झरा रहता है तो वो अगर सीधे पानी से करते हैं तो वो बड़ा गंदा चिपकने लगता है। तो पहले सूखे कपड़े से पूरा स्लैब झाड़ लेंगे, उसके बाद फिर आ, पानी से पोंछेंगे, उसके बाद फिर नीचे का सारा झाड़ू लगाएंगे। पहले हम चूल्हा और स्लैब ही साफ़ कर लेते हैं, पूरा क्लीन हो जाता है, उसके बाद फिर झाड़ू बर्तन करते हैं। तो अभी वहीं मेरा चूल्हा का साफ़ सफाई चल रहा है। और सुबह जब हम टहल के आए उसके बाद फिर थोड़ा सा पाँच बजे आ गए थे रूम पे, जैसा कि हम बताए कि अब जा रहे हैं सोने, और फिर तुरंत सोइए तो नींद आता नहीं है। फिर थोड़ी देर में आया, आधे घंटे के लिए सोए थे, लेकिन फिर सो के उठे हैं तो आलस बहुत लग रहा था।
कि काम ना करना पड़े, लेकिन काम तो करना ही है। तो अभी ज़बरदस्ती उठे हैं, नहीं फिर उठने का मन नहीं करता है अगर दोबारा सो जाइए तो। और अगर नहीं सोइए तो ये होता है कि पाँच बजे ही हम क्या करेंगे? पानी तो छः बजे आता है तो पाँच बजे फिर ये सब क्या करें खटर खुटर तो इससे अच्छा सो ही जाओ तो हम सो ही जाते हैं। तो अभी देखिए मेरा स्लैब और चूल्हा साफ़ हो चुका है, हम नीचे का झाड़ू लगाते हैं और ये देखिए मेरे चौकी के नीचे जो कल बता रहे थे हम प्याज, ये पूरा प्याज ले आके फैला दिए हैं। आ, ये सीज़न में प्याज थोड़ा सस्ता मिल जाता है, पंद्रह सोलह रुपये किलो तक मिल जाता है और अभी देखिए पच्चीस तीस रुपये किलो हो गया है। तो ये सीज़न में ही प्याज और अच्छा भी मिल जाता है। तो ले आ कर के इधर चौकी के नीचे प्याज फैला दिए हैं और उसके बाद इधर देखिए पूरा लहसुन लहसुन का भी वही हाल है, लहसुन भी सीज़न में थोड़ा सस्ते में मिल जाता है, अभी तो महंगा हो जाता है। तो ये देखिए इधर सारा लहसुन फैला दिए हैं। तो थोड़ा सा बस झाड़ू लगाने के लिए बचा है, बस इधर झाड़ू लगा करके उसके बाद बाहर लगाएंगे झाड़ू। तो ये देखिए ये बाहर मेरा, अब इसको आप रास्ता बोल लीजिए, बालकनी बोलिए, गैलरी <laughs> बोलिए, चाहे जो भी बोलिए, यहीं इतना जगह है, इसको भी रोज़ साफ़ करना पड़ता है। तो इसका झाड़ू लगा करके कचरा फेंकेंगे, उसके बाद फिर चलेंगे किचन में। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा साफ़ सफाई का सारा काम हो चुका है और अभी ये हम नाश्ते के लिए बादाम और मूंग चना भिगाए हैं। <coughs> सॉरी, तो मूंग तो कल भिगाए हैं, चना तो हम दो दिन से बांध के रखे हैं इसको अंकुरित होने के लिए। तो और चना तो मेरा अच्छे से हो गया है, जम गया है, लेकिन और चना तो एकदम अंकुरित ही नहीं हुआ, जमा ही नहीं। तो ये हमको समझ ही नहीं आता। हम दो दिन से मार्किन में बांध के रखे हैं, उसको फिर पानी से धुलते हैं, फिर बांध देते हैं ताकि नमी मिले तो जम जाए, लेकिन जमता ही नहीं है। अब आप लोग अगर कोई तरीका है तो बताइए चना को कैसे अंकुरित करें। अभी तो बस कुछ कुछ होता है, कुछ होता ही नहीं है। तो वो मेरा नाश्ते का काम हो गया। अब बनाने जा रहे हैं आज हम परवल का भरवा। तो परवल का भरवा बनाने के लिए देखिए परवल को हम अच्छे से धुल के छील लिए हैं, उसके बाद ऊपर का इसका भाग थोड़ा सा काटें, उसके बाद चाकू से इसका सारा बीज निकाल लेंगे। आ, चाकू से थोड़ा सा सावधानी से निकालेंगे आराम से, ताकि परवल ना कटे, सिर्फ अंदर का बीज और गूदा निकले, क्योंकि ये दोनों परवल ऐसे खाते नहीं हैं। इन लोग को खिलाने के लिए थोड़ा कुछ ना कुछ अलग करना पड़ता है, तो ये जुगाड़ <laughs> लगाना पड़ता है। तो वही आज हम सोचे भरवा बनाएंगे, तो भरवा सब आराम से खा लेंगे।
और उसके बाद अपने लिए थोड़ा सा करेला है, वो भी ख़राब हो रहा था तो हम उसको भी भूनेंगे। तो ये परवल का भरवा ना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए, इसको अच्छे से बहुत ही सावधानी से निकालना पड़ता है। अगर चाकू नहीं तो आप किसी और चीज़ से निकाल लीजिए, लेकिन पूरा गुदा और बीज निकलना चाहिए। तो ये देखिए, ये रहा करेला। करेला ख़राब हो रहा था तो हम सोचे भून दे, ये भी खा ही लेंगे। ये सब तो खाते नहीं हैं तो इसके पापा और हम खा लेंगे। और फ्रेंड्स, मेरा करेला भुना चुका है। अब इसमें डालेंगे तेल आ, अपना परवल का भरवा बनाने के लिए। तो इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे अभी ताकि इसमें जो हम परवल का बीज निकाले हैं आ, उसको अच्छे से पहले डाल करके फ्राई करेंगे। आ, तो डीप फ्राई नहीं करना है, बस सेलो फ्राई करना है थोड़ा सा ही तेल में इसको डाल के। और हमको ज़्यादा इसको फ्राई भी नहीं करना है, बस थोड़ा सा कि ऊपर का इसका पानी ख़त्म हो जाए, जो मॉइस्चर है ऊपर का ख़त्म हो जाए और इसका जो छिलका है थोड़ा सा ब्राउनिश टाइप पे आ जाए तो इसको निकाल लेंगे। उसके बाद फिर तो ये पकेगा ही तो अंदर तक अच्छे से मतलब ये इसमें तेल घुस जाए और अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए मेरा परवल हो चुका है और इसमें अब हम डाल देंगे जीरा। और जीरा मेरा चटक चुका है। अभी जीरा चटकने के बाद इसमें लहसुन, अदरक और मिर्च है, इसमें हरा मिर्च है। मिर्च बस एक ही दो ठो डाले हैं, बहुत तीखा मिर्च है इस अभी इस टाइम का। तो अभी इसको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद ये छोटा छोटा एकदम आलू काटे हैं हम, तो आलू को भी डाल देंगे। दो ठो आलू लिए हैं, ज़्यादा नहीं, और एकदम छोटा छोटा काट लिए हैं। ये देखिए बारीक बारीक, ताकि भून जितना टाइम मेरा परवल और ये परवल का बीज और गूदा जो निकला था उसको भी डाल दिए हैं ये, ताकि दोनों साथ में ही एकदम अच्छे से भुना जाए। तो आलू जितने देर में पकेगा उतने देर में परवल और सॉरी परवल का बीज और गुदा भी पक जाएगा। और ये जो ऊपर का हम परवल का काटे थे तो वो परवल के साथ डालना भूल गए थे, तो अभी इसके साथ हम डाल दिए हैं तो वो भी भुना जाएगा। उसके बाद हम निकाल लेंगे उसको, उसका कैप है परवल का कैप। तो अभी इसमें बस नमक और हल्दी डालेंगे। उसके बाद इसको भून थोड़ा सा चला के इसको ढक देंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि ये मतलब एक ही साइड जल ना जाए। तो ये देखिए मेरा ये आलू एकदम पक चुका है एकदम अच्छे से। और ये जो परवल का हम डाले थे कैप जो बोल रहे हैं ऊपर का काटे थे, उसको निकाल लेंगे। ये भी अच्छे से भुना चुका है, फ्राई हो चुका है जैसा चाहिए था हमको। तो अभी इसको निकाल करके ये देखिए आलू को अच्छे से मैश करते जाएंगे पलटे से ही। और इसमें थोड़ा सा किचन किंग मसाला डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर एकदम स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाए।
तो ये देखिए किचन किंग मसाला भी डाल दिए हैं और इसको अच्छे से मैश कर देंगे पलटे से ही, जितना भी हो सके। आलू तो पूरा हो जाएगा, बस परवल का बीज जो रहेगा वही उतना अच्छे से नहीं हो पाता, लेकिन परवल का बीज अभी पक चुका है, फ्राई हो चुका है, तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अगर आपके बच्चे भी परवल नहीं खाते हैं तो इसी तरीके से आप बना के खिलाइए, खुशी खुशी खाएँगे, मांग मांग कर खाएँगे, आ, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसमें लास्ट में हम डाले हैं थोड़ा सा चटपटा होने के लिए आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर डालने से ये थोड़ा सा और एकदम मस्त, एकदम चटपटा हो जाता है। तो बस ये मेरा आलू और परवल का बीज भुना चुका है। अभी इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में ताकि ये ठंडा हो जाए। उसके बाद हम परवल में भरेंगे, गर्म है तो फिर भर नहीं पाएंगे। तो अभी देखिए इसको कितना देखिए मस्त एकदम लग रहा है ना देखने में। ये आलू के, अरे सॉरी, समोसा के आलू जैसा लग रहा है, है ना, लेकिन इसमें परवल का बीज है <laughs> तो वो टेस्ट नहीं आएगा, लेकिन आलू है तो देखने में लग रहा है ऐसा। तो अभी फिर से हम थोड़ा सा ही ऑयल डालेंगे ताकि, क्योंकि परवल में तो ज़्यादा ऑयल लगेगा नहीं आ, पकने के लिए, तो इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दें, गर्म हो रहा है। और परवल में देखिए थोड़ा सा लेंगे और इसमें आराम से इसको उंगली के सहायता से भर लेंगे अंदर, उंगली से चाप चाप करके, और आराम से भरा जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए भरा गया। और ये जो परवल का है उसके अंदर डाल के उसको अच्छे से चाप देंगे। तो इसी तरीके से सारा परवल हम भर लेंगे। आ, जो भी जितना भी परवल है, आप आलू भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हम आलू नहीं डाल रहे हैं, मतलब खड़ा आलू भून सकते हैं फ्राई होने के लिए, लेकिन हम केवल परवल ही बना रहे हैं। अगर आपको आलू भी डालना है तो आप खड़ा आलू भी उसको चीरा लगा करके उसमें भर के डाल दीजिए, लेकिन हम सिर्फ परवल ही डाल रहे हैं, परवल ही बना रहे हैं। तो ये देखिए मेरा तेल गरम हो चुका है और हम परवल को भरते जाएंगे और तेल में डालते जाएंगे और इसको मीडियम आंच पे ही पकाएंगे, ज़्यादा तेज़ करेंगे तो इसके अंदर का आलू और वो सब निकल जाएगा। तो ये देखिए हम सारा परवल मेरा भरा चुका है और इसको जिस साइड नहीं हुआ है पलट देंगे। और एक दो में का जो मेरा कैप था वो निकल भी गया है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आलू नहीं निकलेगा इसके अंदर से, क्योंकि मीडियम आंच पे है तो आलू तो बिल्कुल ही नहीं निकलेगा। कैप जो एक दो ठो ढीला था वो निकल चुका है। तो देखिए मेरी थाली लग चुकी है। आज हम चावल नहीं बनाए हैं, वो बनाएंगे दोपहर में। और मेरी थाली में मंठा, दाल, करेले का भुजिया, अचार, लहसुन की चटनी, प्याज और ये परवल का भरवा। ये देखिए आलू बिल्कुल नहीं निकला है, एकदम बढ़िया है। और रोटी। तो ये रही मेरी आज की थाली। अगर आप लोगों को ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो में।